दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ के हिंदी में पद खंड का आठवां चैप्टर उषा, जिसके कवि है शमशेर बहादुर सिंह, उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसके आंसर को देखेंगे। सभी क्वेश्चन आपको इम्पोर्टेंट बताए जाएंगे, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और अगर आपको वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पहला क्वेश्चन है, दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष है 2018 एनुअल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है 1950, बी है उन्नीस सौ इक्यावन, सी है उन्नीस सौ बावन और डी है उन्नीस सौ चौवन। तो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यावन। शमशेर बहादुर सिंह की कविता है। ऑप्शन ए है पुत्र वियोग, बी है हार जीत, सी है उषा और डी है तुमुल कोलाहल कलह में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी उषा। तीन में है प्रातः काल का नभ कैसा था? ऑप्शन ए है धुंधला, बी है नीले राख के समान, सी है लाल कमल के समान और डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी नीले शंख के समान। चार में है उषा का जादू कब टूट जाता है? उषा का जादू कब टूट जाता है? ऑप्शन ए है अंधेरा होने पर, बी है सूर्योदय होने पर, सी दोपहर में और डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा बी सूर्योदय होने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा है, शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कब और कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह गढ़वाल उत्तराखंड, बी है तेईस जुलाई उन्नीस सौ ग्यारह रांची झारखंड, सी है तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह देहरादून उत्तराखंड और डी है तेरह जनवरी उन्नीस सौ तेईस कुमाऊं उत्तराखंड। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह देहरादून उत्तराखंड में। छः में है शमशेर बहादुर सिंह ने निम्नलिखित में से किस स्थान से बीए किया? ऑप्शन ए है इलाहाबाद, बी है देहरादून, सी है गढ़वाल और डी है कुमाऊं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए इलाहाबाद। शमशेर बहादुर सिंह ने निम्नलिखित में से किस कोश का संपादन किया? ऑप्शन ए है उर्दू अंग्रेजी कोश, बी है हिंदी अंग्रेजी कोश, सी है हिंदी साहित्य कोश और डी है उर्दू हिंदी कोश। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी उर्दू हिंदी कोश। आठ में है शमशेर बहादुर सिंह की रचना किस सप्तक में आनी शुरू हुई हुई? ऑप्शन ए है पहला सप्तक, बी है दूसरा सप्तक, सी है तीसरा सप्तक और डी इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा बी दूसरा सप्तक। अगला क्वेश्चन है शमशेर बहादुर सिंह का संबंध किस विश्वविद्यालय से रहा है? ऑप्शन ए है विक्रम विश्वविद्यालय, बी है इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद, सी है कुमाऊं विश्वविद्यालय कुमाऊं और डी है गढ़वाल विश्वविद्यालय उत्तराखंड। सही आंसर होगा ऑप्शन ए विक्रम विश्वविद्यालय। दस में है शमशेर बहादुर सिंह ने निम्नलिखित में से किस साहित्यकार समकालीन थे? ऑप्शन ए है जयशंकर प्रसाद, बी है प्रेमचंद, सी है रसखान और डी है नागार्जुन। सही आंसर होगा ऑप्शन डी नागार्जुन। ग्यारह में है उषा कविता में प्रातःकालीन नभ को किसके समान बताया गया है? ऑप्शन ए है नीले सागर के समान, बी है नीले शंख के समान, सी है नीली चादर के समान और डी है नीली और सफेद धब्बेदार चादर के समान। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी नीले शंख के समान। बारह में है उषा का जादू निम्नलिखित में से कब टूटने लगता है? ऑप्शन ए है सूर्योदय होने पर, बी है सूर्य ग्रहण लगने पर, डी है सूर्यास्त होने पर और डी चांद के छिप जाने पर। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए सूर्योदय होने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रातःकालीन प्रातःकालीन नभ का सौंदर्य क्यों बढ़ गया है? ऑप्शन ए है क्योंकि अभी चांद चमक रहा है, बी है क्योंकि चंद्रमा में ग्रहण लगा हुआ है, सी है क्योंकि पूरब की दिशा में इंद्रधनुष निकल आया है और डी क्योंकि सूर्योदय से पहले की नीलिमा और आकाश की नीलिमा अद्भुत रंग बना रही है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी। तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में उषा चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसके आंसर को देखा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।